नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देवोत्थान एकादशी, जिसे हम देवउठनी_एकादशी भी कहते हैं। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु चार महीने के विश्राम के बाद जगेंगे और यहाँ से शुभ मंगल कार्य शुरू हो जाएंगे। आप उनको मनाएंगे, उनके निमित्त व्रत भी रखेंगे, उनका विवाह भी करवाएंगे ताकि कन्यादान के इतना पुण्य फल प्राप्त हो सके। लेकिन भूल कर भी जाने अनजाने श्री हरि विष्णु को कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जिनको अर्पित मत कीजिएगा, वरना आपको लाभ नहीं मिल पाएंगे। तो चलिए जानते हैं उनको कौन सी वस्तु नहीं अर्पित करना है, उनको उनकी पूजा कैसे करेंगे। देखिए, अगर आप देवउठनी_एकादशी के दिन व्रत रखते हैं तो सुबह सुबह स्नान वगैरह करके निवृत्त हो लें, फ्रेश कपड़े पहनकर अपने आंगन में, छत पे या फिर अपने बालकनी में चौक बनाएं। इसके बाद भगवान श्री हरि विष्णु के जो चरण हैं, चरण उसको बनाइए। कैसे बनाएंगे? देखिए, एक तो आप चावल को भिगो लें, उसको पीसकर उस घोल से बना सकते हैं। इसके अलावे आप चाहें तो अबीर गुलाल से भी बना सकते हैं और फूलों से सजाइए। अब चूंकि दिन में ही आपको ये करना है तो शाम में आपको इस चरण पादुका को जिस पर आपने पूजा पाठ करके रखेंगे उसको ढक दीजिएगा, डलिया से या आपके घर में जो भी बड़ा बर्तन है। तो देवउठनी_एकादशी को रात के समय श्रीमद् भागवत कथा, पुराण वगैरह का श्रवण करना सर्वोत्तम माना गया है। इस दिन जब आप श्री हरि को जगाएंगे तो शंख, घंटा, मृदंग और थाल बजाकर उठाइएगा और जब थाल बजाइएगा तो इख, जिसको हम गन्ना कहते हैं, उससे ही बजाइएगा, छोटा सा टुकड़ा लेकर। और फिर आप, आप लोग मस्ती कीजिए, क्योंकि देखिए इस दिन उमंग का दिन है। तो इस दिन से देव दीपावली तक पाँच दिन महापर्व के रूप में मनाया जाता है। जब आप देव को उठाएंगे तो बोलिएगा, उठो उठो वासुदेव, उठो उठो। कैसे करेंगे पूजा? देखिए, पूजन के लिए आप भगवान श्री हरि के अपने घर में ही, जहाँ पर आपने तस्वीर रखी है, वहीं पर आप उनको फूलों से और सजाइए, उनको आप पूजा पाठ कीजिए। इसके बाद आप फल, पकवान, अगर आपने लड्डू वगैरह है, बतासे, सिंघाड़े, गन्ना, ये सब चढ़ाइए और ढलिया से ढककर एक दीपक जला दें। भगवान श्री हरि के साथ पंचदेव पूजा का भी विधान है। और इसके बाद आप पुष्पांजलि दें। यज्ञेन यज्ञमय जंत देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासन तेह नाकं महिमानः सचन्त यत्र पूर्वे साध्या संस्थित देवा। तो इसके बाद आप प्रार्थना करें। इयं तु द्वादशी देव प्रबोधाय विनिर्मिता त्वयैव सर्वलोकानां हितार्थ शेषशायनी इदं वतं मया देवकृतं प्रीत्यै तव प्रभो न्यूनं संपूर्णतां यातु त्वत्प्रसाद नार्जनम। इसके बाद प्रहलाद, नारद, पराशर, पुंडरीक, व्यास, अम्बरीश, सुख, सौनक आदि भीष्म आदि भक्तों का स्मरण कर चरणामृत, पंचामृत का प्रसाद वितरण करें। एक रथ में भगवान को विराजमान कर स्वयं उसे खींचे, नगर ग्राम गली में नहीं तो कम से कम अपने घर में ही घुमा लें। शास्त्र कहता है कि बामन भगवान तीन पद भूमि लेकर विदा हुए थे। उस समय दैत्यराज बलि ने बामन जी को रथ में विराजमान कर स्वयं उसे चलाया था और ऐसा करने से समुस्थिते ततो वैष्णव क्रिया सर्वा पर्वते के अनुसार यथा भगवान विष्णु योग निद्रा को त्याग कर सभी प्रकार की क्रिया करने में प्रवृत्त हो जाते हैं। इसलिए कथा श्रवण के बाद प्रसाद वितरण करना चाहिए। अब देवउठनी_एकादशी
इस बार प्रारंभ होगा 3 नवंबर 2022 की शाम सात बजकर तीस मिनट से और Ekadashi तिथि समाप्त होगी 4 नवंबर 2022 को शाम छः बजकर आठ मिनट पर। और व्रत आप 4 नवंबर को रखेंगे और व्रत तोड़ने का जो नियम है पारण समय, वो 5 नवंबर की सुबह छः बजकर इकतालीस मिनट से सुबह आठ बजकर सत्तावन मिनट के बीच आप कर लीजिएगा।
तो आप सबसे पहले जानते हैं कि इस दिन क्या भगवान श्री हरि को भूल से भी अर्पित ना करें। पहला है चावल। चावल आप अर्पित तो कर सकते हैं, पर हल्दी से कलर करके या कुमकुम से कलर करके। सफ़ेद चावल भूल कर भी अर्पित ना करें। दूसरा है कनेर का पुष्प, जो शिव जी को अति प्रिय है कनेर, तो कनेर का पुष्प भूल कर भी श्री हरि विष्णु को अर्पित मत करें। और तीसरा है सफ़ेद जनेऊ भूल कर भी अर्पित ना करें। पीला जनेऊ मंगा लें, नहीं है तो हल्दी से कलर करके फिर अर्पित करें, नहीं तो आपको व्रत का पुण्य फल नहीं मिलता। तो जब आप नदी सरोवर में नहाएंगे तो अच्छी बात, घर में नहाते हैं तो नहाने के पानी में गंगा जल या पवित्र नदी सरोवर का जल डालकर ही नहाएं। अगर नहीं है तो तुलसी के पत्ते डालकर नहाएं, पर इस दिन तुलसी के पत्ते मत तोड़िएगा। अभी तो पौधों के नीचे तुलसी के पत्ते गिरे हुए भी आपको मिल जाएंगे, तो आप उसी को उठाकर पूजा करें। और जब आप तुलसी जी की शालिग्राम भगवान से विवाह करवाएंगे तो तुलसी के गमले में शुभ मंगल प्रतीक चिन्ह बनाएं। इसके अलावा तुलसी के हर एक पत्तों का श्रृंगार करें सिंदूर से। तुलसी के पौधे के चारों तरफ सजाइए और साथ ही उनको इख जरूर अर्पित करें। तुलसी के पौधे में शालिग्राम भगवान को पीले वस्त्र धारण कराकर स्थापित करें और उनका विवाह करवाइएगा। शालिग्राम भगवान को पीले वस्त्र और तुलसी जी को लाल वस्त्र अर्पित कर दोनों में दो गांठें लगा दें और आप खुद से सात परिक्रमा करते हुए उनका विवाह करवाएं और अपनी मनोकामना कहते हुए आप उनसे प्रार्थना करें कि जीवन के कष्ट मिटे। क्योंकि यहाँ से सकारात्मक ऊर्जाओं का प्रवाह होता है, तो अपने घर में हल्दी मिले हुए पानी का छिड़काव जरूर कर लीजिएगा ताकि शुभ मंगल कार्य आपके जीवन में होता रहे और मुश्किलें कम हो जाए।
अगर जीवन में ज़्यादा परेशानी हो तब वैसे तो इस दिन पीपल के नीचे जल जरूर अर्पित करना चाहिए। एक लोटा जल में थोड़ी सी मिश्री, मीठा जल अर्पित करने का विधान है, क्योंकि Ekadashi तिथि पर श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी दोनों ही पीपल के पेड़ में निवास करते हैं। तो लोटे में जल, उसमें एक चम्मच या दो चार बूंद दूध, सफ़ेद पुष्प या जो भी आपके पास है लेकर जाएं, प्रेम से पीपल के नीचे अर्पित कर दें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय कहकर संभव हो तो सात परिक्रमा कर लें। अपनी मनोकामना कहकर आप पीछे आ जाएं। अगर कोई आप प्रयोग करना चाहते हैं तो बेशक इस दिन कर सकते हैं, पर सात्विक कीजिएगा, खुद की भलाई के लिए कीजिएगा। ये तो थी सिंपल तरीका जब आप उनको मनाएंगे, लेकिन शाम के वक्त तीन जगह दीपक जलाने का विधान है। पहला, पीपल के नीचे, ये दिया तीसी के तेल का होगा, क्योंकि कार्तिक के महीने में सरसों का तेल का दिया भी नहीं जलाया जाता, खाने में भी परहेज होता है। अगर आपके लिए संभव हो तो, नहीं तो सरसों के तेल के दीपक में एक चुटकी काला तेल डाल दीजिएगा और दीपक जला दीजिएगा। इसके बाद पास के किसी भी शिव जी के मंदिर में जाकर एक दिया घी का और उस दीपक में एक लौंग डालकर जला दें, या सरसों के तेल का ही दिया, लेकिन याद रखिए सरसों का तेल का जगह अगर तीसी का तेल का प्रयोग कर पाए तो सर्वोत्तम होगा। तीसरा दिया अपने घर में तुलसी जी के नीचे ऐसा जलाइए कि ना पूरी रात नहीं भी जल पाए तो कम से कम आधा घंटा तो जले। सिंपल सा चीज़ है। इस दिन कुछ चीज़ें ऐसी है जिसको नहीं खाना चाहिए, आप व्रत रखें या ना रखें, जैसे कि चावल, बैंगन, मूली, साग, मसूर की दाल, काली उड़द, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो नहीं खाए जाते। वैसे तो ये भी कहा जाता है कि मन चंगा तो कठौती में गंगा, यानी अगर मन से आप, जैसे कि Ekadashi व्रत में कथा में भी आता है कि राजा पूरे राज्य में ढिंडोरा पिटवा कर खुद भी Ekadashi का व्रत रखता था, ना अन्न बेचा जाता ना कोई खाता था, लेकिन जब एक दूसरे राज्य का व्यक्ति यहाँ पर आता है काम के तलाश में, तो वो अन्न मांगता है कि नहीं देंगे अन्न तो हम मर जाएंगे, पर भोजन बनाकर वो श्री हरि को पुकारता है तो श्री हरि भी उनके साथ बैठ के भोजन करते हैं। तो यहाँ पर सबसे बड़ा मन है। अब ये नहीं कि आप पूजा पाठ कर रहे हैं, मन आपका कहीं और है, तो फिर पूजा का फल भी नहीं मिलेगा। बस पाँच मिनट ही सही, पर दिल से कीजिएगा। एक छोटा सा प्रयोग लौंग का कर लीजिएगा। अगर कोई लंबे समय से मनोकामना अटकी हुई है, पूरी ही नहीं हो पा रही है, तब एक लौंग एक सिक्का लेकर अपनी मनोकामना कहते हुए तुलसी के पौधे में दबा दें, गाड़ दें। जब मनोकामना पूर्ण हो जाए तब लौंग तो गल जाएगा मिट्टी में, लेकिन जो सिक्का है उसको निकाल कर पास के किसी मंदिर के दान पेटी में डाल दीजिएगा।
तो हम आपसे विदा लेते हैं। अगर जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब कीजिए, अपनों से शेयर कीजिए और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।